आप tegnotech GPS का कोई भी वीडियो देख रहे हो तो आपको नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख जाएगा, इस पे सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके बगल में बेल आइकन है, इसको दबाना बिल्कुल मत भूलिए।
और अगर आपके पास किसी भी कंपनी का कैसा भी gps है तो आप हमें कांटेक्ट करके उसको चालू करा सकते हैं। नीचे आपको नंबर दिए गए हैं, कॉल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, ईमेल भी कर सकते हैं। कैसा भी gps हो आप उसको ऑनलाइन मैप के ऊपर चलता हुआ देख सकते हैं। फिर
दोस्तों आज की वीडियो जो है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होने वाली है और आपके लिए बहुत काम की वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो को ही देखने के बाद आपको कभी ज़रूरत नहीं पड़ेगी अपनी bike, स्कूटी, car, ट्रक किसी के अंदर भी gps लगाने या लगवाने में। आप खुद ही इलेक्ट्रिशियन को समझा सकते हैं कि gps किस तरीके से लगाना है। उसके लिए मैंने पूरा सेटअप बना लिया है। जैसे एक गाड़ी के अंदर वायरिंग होती है, कंप्लीट सेटअप वैसा ही है। उसके गाड़ी के अंदर एक बैटरी होती है, ये आपकी गाड़ी है एक तरह से मान लीजिए, या कोई अप्लायंस है गाड़ी का। ये गाड़ी का लॉक होता है और इस तरीके से लॉक के पीछे वायर आते हैं, इन्हीं वायर में सारे करंट वगैरह आते हैं। तो यहीं से हमारा gps भी कनेक्ट होता है। और उसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम चेक करते हैं। चेक करने के लिए हम तो मीटर यूज़ करते हैं, लेकिन आप क्या करेंगे, आप एक बल्ब ले सकते हैं 12 वोल्ट का, और ये बल्ब आपका बैकलाइट में यूज़ होता है, हेडलाइट में भी यूज़ होता है। तो सबसे पहले हम ये चेक कर लेते हैं कि ये बल्ब ठीक है या नहीं है हमारा। ये बल्ब बिल्कुल ठीक है हमारा। और इस बल्ब को चलने के लिए हमें क्या चाहिए, प्लस चाहिए जो इस बैटरी से आया हुआ है। इस बल्ब को चलने के लिए माइनस चाहिए और प्लस चाहिए, दोनों ही चाहिए। एक साइड से हमने इसको माइनस दे दिया, ये माइनस दे दिया एक साइड से। और अब हम इसमें चेक करते हैं, अभी हमारी चाबी ऑफ है, देख लीजिए चाबी ऑफ है, साइड में रखी हुई है। किसमें हमारा डायरेक्ट आ रहा है करंट, ये इसमें डायरेक्ट करंट आ रहा है और इसमें अभी करंट नहीं आ रहा है। अब हमें पता चल चुका है इसके अंदर डायरेक्ट करंट है। अब ये याद रखना है इसके अंदर डायरेक्ट करंट है, इसकी ज़रूरत पड़ेगी अभी। अब हम चेक करेंगे चाबी ऑन होने के बाद एसीसी मतलब एसेसरीज़ की कौन सी लाइट है। अब आपको इसमें एक या दो वायर या ज़्यादा भी हो सकती हैं, तो सब में चेक करना है। देख लीजिए इस तरीके से आपका ये बल्ब जल जाएगा। गाड़ी को ऑफ करेंगे ये बंद हो जाएगा, ये जल जाएगा। देख लीजिए वो भी बंद चालू हो रहा है। तो मतलब हम समझ चुके हैं कि ये आपका एसीसी का वायर है। और इसके बाद बारी आती है आपकी ये कंफर्म करने की, क्या यही वायर कट होने से ये बंद होगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले अपने ऑन कर लेंगे, इसको कट करेंगे। अगर आपकी चलती हुई गाड़ी, मतलब आपको गाड़ी इस टाइम ऑन रखनी है और इस वायर को कट कर देना है, ये देख लीजिए अगर ये बंद हो जाती है तो मतलब ये बिल्कुल ठीक है, आपकी वायर यही कट होगी, इसी में कनेक्शन जाएंगे, यही एसीसी भी है आपकी। तो अब आपके पास ये कंफर्म हो चुका है, ये वायर आपको मिल चुकी है, डायरेक्ट मिल चुकी है। अब क्या करना है, अब gps के साथ आपके वायर आते हैं, चार वायर आते हैं gps के साथ। एक रेड होता है जिसको प्लस चाहिए, हमेशा प्लस चाहिए इसको। एक ऑरेंज होता है, ये आपकी एसेसरीज़ की लाइट होती है, मतलब इसमें करंट तब जाना चाहिए जब ये गाड़ी ऑन हो, ऑफ में इसमें करंट नहीं जाना चाहिए। ये बिल्कुल ठीक तरीका है लगाने का। ये आपका है येलो वायर, ये आपका रिले को ऑन ऑफ करने के काम आती है आपके व्हीकल को। तो सबसे पहले अगर आप रिले नहीं लगाना चाहते हैं तो सबसे सिंपल है, ये डायरेक्ट लाइन को इसमें दे दीजिए और एसीसी को इसमें दे दीजिए। ये आपका एसीसी चला गया, ये डायरेक्ट लाइन चली गई। येलो को हमें ब्लैंक छोड़ देना है और ब्लैक को चाहिए माइनस बॉडी अर्थ। बॉडी में कहीं भी दे सकते हैं या डायरेक्ट बैटरी पर भी दे सकते हैं। तो मैंने इसको डायरेक्ट बैटरी पे दे दिया है। ये आपका कनेक्शन सर्किट कंप्लीट हो चुका है। अगर आप रिले नहीं लगाना चाहते हैं, अगर आप रिले लगाना चाहते हैं तो मैं आपको समझा देता हूँ। तो आपको क्या करना है, रिले लेनी है। इसके रिले को, रिले के अंदर जो वाइट वायर है इसको हमेशा करंट चाहिए, इसको भी, तो मतलब gps को भी चाहिए, रिले को भी चाहिए। तो हम इसको यहाँ पे कनेक्ट कर लेंगे, क्योंकि इसको यहाँ पे कनेक्ट करें चाहे यहाँ पे कनेक्ट करें, बात एक ही है। तो हम इसको यहाँ पे कनेक्ट कर लेते हैं, इसको टेप कर देंगे और किसी भी ग्रीन में ऑरेंज लगा देंगे। ये हमने ऑरेंज लगा दिया क्योंकि ये भी एसीसी पे वर्क करता है और इसको भी एसीसी चाहिए, तो मतलब इसको हम चाहे इस साइड लगा दें चाहे इस साइड लगा दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसको भी टेप कर देंगे, येलो को येलो में लगा देंगे। इसको अभी टेप नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि ये अभी हमारे चेकिंग में काम आएगा। हमें एक चीज़ चेक करनी पड़ेगी, फिजिकल वेरिफिकेशन होगा कि आपकी गाड़ी बंद हो रही है नहीं हो रही है। अब इसको कहीं नहीं लगाना है, मतलब आपके पास सिर्फ तीन वायर रह गए हैं, वाइट और दो ग्रीन लगने के लिए। तो हमें वाइट को डायरेक्ट करंट चाहिए तो हम इसको लगा देंगे यहाँ पर। ये हमने वाइट को डायरेक्ट करंट दे दिया, रिले की वाइट को, और ग्रीन को ये वायर जो हमने अभी कट किया था, एक ग्रीन को एक साइड लगा देंगे, दूसरे ग्रीन को दूसरी साइड लगा देंगे। अभी हमारे कनेक्शन हो गए हैं कंप्लीट, बिल्कुल कंप्लीट कनेक्शन हो गए हैं। अब ये कनेक्शन हमारे ठीक हुए हैं या नहीं हुए हैं, दो तरीके हैं चेक करने के। एक तो आप अपनी एप्लीकेशन से गाड़ी को बंद करें, और एप्लीकेशन से गाड़ी बंद करने पर हो सकता है गाड़ी बंद ना हो, तो आपके दिमाग में कई सारे कन्फ्यूज़न हो, पैदा हो जाएंगे। तो उन कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए ना एक फिजिकल वेरिफिकेशन कर लेते हैं हम। हम क्या करते हैं, हम येलो को बॉडी में टच करते हैं, इसीलिए मैंने आपको ये टेप नहीं कराया था। येलो को बॉडी में टच करने पर ना आपकी गाड़ी चलती हुई बंद होनी चाहिए।
ये गाड़ी इस टाइम चालू है, देख लीजिए आपकी गाड़ी चालू करके रखनी है और येलो को बॉडी अर्थ देना है। देख लीजिए एक आवाज़ आएगी और ये गाड़ी आपकी बंद हो जाएगी, तो मतलब कनेक्शन बिल्कुल ठीक है। दोबारा ट्राई कर सकते हैं, ये देख लीजिए एसेसरीज की लाइट चली जाएगी, आ जाएगी। और मैं एक कंसेप्ट और समझाता हूँ आपको, ऐसा क्यों करते हैं हम लोग। एक्चुअली एक तरह से एक स्विच चाहिए, इसको हमने बाईपास कर दिया है, जो एसीसी की वायर है ये इसके अंदर से घूम के आ जाए, इसके अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बनती है, इलेक्ट्रोमैग्नेट। और इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए हमें रिले क्या, रिले को क्या चाहिए, इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए डायरेक्ट करंट चाहिए, प्लस चाहिए और माइनस चाहिए। और gps भी यही काम करता है, येलो वायर में माइनस छोड़ देता है तो अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाती है और ये दोनों स्प्लिट हो जाते हैं। और हम इसको वेरिफिकेशन करने के लिए भी डायरेक्ट हम इसको एक तरह से हमने ये मैनुअली बॉडी अर्थ दे दिया है, मतलब माइनस दे दिया है। तो अब इसके अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेट बन गई है, ये दोनों स्प्लिट हो गए हैं अंदर से, हटाते ही वापस जॉइंट हो जाते हैं। और ये स्प्लिट होने और जॉइंट होने पर ही ये जो कट कट की आवाज़ है ना, ये आवाज़ तभी आती है। ये देख लीजिए, अब मतलब हमारा सब कुछ ओके है हमारा। और अब हम इस गाड़ी को बंद कर सकते हैं। अब अगर आपकी गाड़ी बंद नहीं होती है एप्लीकेशन से, तो मतलब समझ लीजिए या तो एप्लीकेशन में दिक्कत है, या आपके gps में कोई दिक्कत है, या कहीं और कोई दिक्कत है। रिले में कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि रिले से बंद हो रही है फिजिकली। थैंक यू दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम आती है कनेक्शन में या कुछ भी दिक्कत होती है या किसी गाड़ी के लिए आपको gps चाहिए तो ऊपर दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। और किसी भी तरह की कोई सलाह चाहिए तो आप हमसे ले सकते हैं, आपकी कौन सी गाड़ी है, किस तरीके का gps लेना चाहिए, तो वो सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है।